भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में एक बार फिर दुखद खबर सामने आ रही है। दरअसल दिग्गज डायरेक्टर Tatineni Rama Rao का निधन हो गया है। मंगलवार देर रात उन्होंने हमेशा के लिए इस दुनिया को अलविदा कह दिया है। वे अभी चौरासी साल के थे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार t rama rao पिछले काफी समय से स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से जूझ रहे थे। कहा जा रहा है कि राव को चेन्नई के एक निजी अस्पताल में बेहतर इलाज के लिए भर्ती करवाया गया था, लेकिन उन्होंने इसी अस्पताल में हमेशा के लिए अपनी आंखें मूंद ली। बुधवार को यानी आज उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। बता दें कि t rama rao ने अपने निर्देशन के करियर में एक लंबा सफर तय किया है। उन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 2000 तक कई फिल्मों का निर्देशन किया। इस लिस्ट में तमिल, तेलुगु और कई साउथ भाषाओं की फिल्मों के अलावा हिंदी फिल्में भी शामिल रहीं। t rama rao ने अपने चचेरे भाइयों के साथ साल 1950 में सहायक निर्देशक के तौर पर अपने करियर की शुरुआत की थी। साल 1977 में आई t rama rao और जया प्रदा की फिल्म यमगोला उस समय की ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। चारों ओर सिर्फ इसी के चर्चे होने लगे थे। इसके अलावा भी उन्होंने अपने करियर में एक के बाद एक कई हिट फिल्में दी। राव ने तमाम साउथ फिल्मों के अलावा कुल सत्तर हिंदी फिल्मों का निर्देशन किया। अब फिल्मकार का निधन से पूरी साउथ फिल्म इंडस्ट्री और बॉलीवुड में शोक की लहर छा गई है। सोशल मीडिया पर भी उन्हें श्रद्धांजलि दी जाने लगी है। आम लोगों के अलावा कई मशहूर हस्तियों ने उन्हें याद किया। दिग्गज अभिनेता अनुपम खेर ने t rama rao को श्रद्धांजलि देते हुए उन्हें महान बताया है। तो दोस्तों, आप भी फिल्म निर्देशन t rama rao को श्रद्धांजलि दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।